दोस्तों, इस soundbar को गलती से भी बाय मत करना, क्योंकि ऐसा वाहियात sound quality मैंने आज तक नहीं सुना। देखो यार, मेरा पैसा तो बर्बाद हो गया, बट आप लोगों का पैसा बर्बाद नहीं होना चाहिए। हे गाइस, आप लोगों का डिमांड पर फिर से फाइव soundbar लेके आए हैं and all sound bar under fifteen hundred rupees. भैया अगर फिफ्टीन हंड्रेड का बजट है तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। दोस्तों इस वीडियो में फिफ्टीन हंड्रेड में ऐसा एक soundbar सजेस्ट करूंगा, music सुन के मजा आ जाएगा, चाहे वोकल्स क्लियरिटी हो, बेस हो, बहुत ही जबरदस्त क्वालिटी मिल जाएगा। ऑफकोर्स आज हम इन पांच soundbar के sound quality के बारे में बात करेंगे, वोकल्स क्लियरिटी कैसा है एंड बेस किसमें अच्छा है। तो भैया अगर आप एक best soundbar बाय करना चाहते हो, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना ताकि बीच में best soundbar ना छूट जाए। देखो यार, यहाँ पर जितना भी soundbar देख पा रहे हो, मैंने खुद बाय करके रिव्यू कर रहा हूं ताकि आप लोग को एक रियल इंफॉर्मेशन दे पाऊं और आप लोग एक सही प्रोडक्ट के ऊपर पैसा इन्वेस्ट करो। तो भैया मेरा इस छोटा सा मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है and don't forget to subscribe. भैया सब्सक्राइब जरूर करके रखना, एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेट मिलता है। So now let's begin with true review. चलो यार फटाफट डब्बा खोलते हैं, बिना डब्बा खोले मजा नहीं आता। तो भैया हमारे लिस्ट का सबसे पहला soundbar है जेब्रोनिक्स की तरफ से आती है जैब जुक बार फिफ्टीन हंड्रेड। चलो यार फटाफट निकाल के देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा स्पीकर, कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। क्वालिटी तो अच्छा ही लग रहा है। यहाँ पर प्लास्टिक देखने को मिलेगा। सबसे पहले इस प्लास्टिक को हटाता हूँ। भाई वीडियो का मोस्ट सेटिस्फाइंग पार्ट यही है, प्लास्टिक हटाना। ओ भाई क्या जबरदस्त क्वालिटी तो लग रहा है। As you can see speaker कुछ इस तरह से हमारे को देखने को मिलेगा। ऊपर के साइड जेब्रोनिक्स का ब्रांडिंग और ग्लोसी फिनिश में देखने को मिलेगा। सामने की तरफ डिसेंट सा क्वालिटी ग्रिल देखने को मिलता है। ओवरऑल दोस्तों बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा है और भारी भी है। ऊपर के साइड कुछ नहीं है, पीछे की तरफ यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगा। ऑक्स एंड टीएफ देखने को मिलेगा कनेक्टिविटी के लिए एंड चार्जिंग पोर्ट दी गई है, टाइप सी इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर साइड में बटन वगैरह देखने को मिल जाएगा। ये रहा पावर बटन और मोड बटन और यहाँ पर साउंड अप एंड डाउन के लिए। डिजाइनिंग थोड़ा यूनिक सा है, मुझे बहुत ही जबरदस्त लगा। ओवरऑल दोस्तों इस soundbar का build quality and look and feel काफी अच्छा है। एंड दोस्तों एक चीज मैंने नोटिस किया, soundbar थोड़ा सा बल्कि टाइप तो है, बट ठीक है, घर में ही तो यूज करना है। देखो दोस्तों इस वीडियो में ज्यादा डिटेल बात नहीं करेंगे, sound quality कैसा है, बेस क्वालिटी कैसा है, थोड़ा बहुत फीचर्स के बारे में बात करेंगे ताकि दोस्तों आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो और फटाफट वीडियो खत्म कर पाए। एज you know ये soundbar twenty watt RMS sound के साथ आती है, ऑल्सो पावरफुल ड्राइवर के साथ। अगर ड्राइवर के साइज के बारे में बात किया जाए 5.71 सेंटीमीटर का दो ड्राइवर देखने को मिलता है। अप टू फाइव आवर का प्लेबैक टाइम तुम्हें देखने को मिल जाएगा। अगर चार्जिंग टाइम के बारे में बात किया जाए थ्री आवर चाहिए होगा फुल चार्ज होने में। चलो अभी sound quality के बारे में बात करते हैं। पहले एक चीज मैं आप लोगों को रिमाइंड कर देना चाहता हूं, जैसे कि आप लोगों को पता है ये ट्वेंटी वाट आउटपुट है तो उस हिसाब से साउंड मिलेगा। अगर भैया sound quality के बारे में बात करें, लाउड थोड़ा सा कम मिलेगा बट जबरदस्त बेस मिल जाएगा। वोकल्स क्लियरिटी भी बहुत ही अच्छा है। देखो यार मैंने जितना नोटिस किया साउंड थोड़ा सा दबा के रखता है ताकि फुल साउंड देने के बाद डिस्टॉर्शन ना हो। यस गाइस, इस soundbar में फुल साउंड देने के बाद भी बिल्कुल भी डिस्टॉर्शन नहीं मिलेगा। साउंड लिमिट में है बट पूरा क्लियरिटी के साथ। इवन डीप बेस भी बहुत ही अच्छा है, ओवर पावर वगैरह बिल्कुल भी नहीं करता है। जितना भी मैंने म्यूजिक सुना, हर एक टाइप का म्यूजिक सुना, बट किसी भी म्यूजिक में डिस्टर्शन नहीं करता है। इवन क्लियरिटी भी बहुत ही अच्छा है। तो यार इस साउंड बार को डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो, म्यूजिक सुनने के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। खास करके जिस जिस लोगों को बेस ज्यादा पसंद है उनको बहुत ही मजा आएगा। टीवी वगैरह के साथ भी यूज कर सकते हो, एक रूम के लिए परफेक्ट है। तो यार देखा जाए तो ट्रिपल नाइन में एक परफेक्ट स्पीकर है, डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो, मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है। Now move to the next sound bar. तो ये रहा नेक्स्ट साउंड बार जो कि क्रॉस बीट्स की तरफ से आती है। मॉडल नंबर है ब्लेज बी ट्वेंटी फोर। चलो यार इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। सबसे पहले भाई पावर ऑन करते हैं तब मजा आएगा। ओके, यहाँ पर जो बेस रेडिएटर दी है ना विथ आरजीबी के साथ, भाई लुक एंड फील काफी जबरदस्त है। नेक्स्ट यहाँ पर चार बटन देखने को मिलेगा, प्ले एंड पॉज के लिए, sound up and down and mode button, और आरजीबी भी इस बटन से कंट्रोल कर सकते हो। चार्जिंग के लिए एलईडी इंडिकेटर दी गई है, माइक्रोफोन के लिए भी जगह है। सामने की तरफ यहाँ पर स्पीकर ग्रिल देखने को मिलेगा, इसका बिल्ड क्वालिटी काफी सॉलिड है। एक डिस्प्ले देखने को मिलेगा, क्रॉस बीट्स का ब्रांडिंग देखने को मिलेगा। अगर पीछे की तरफ देखें काफी ज्यादा कनेक्टिविटी देखने को मिलेगा। बाकी और ज्यादा कुछ है नहीं भाई, देखने में तो काफी प्रीमियम लगता है। साउंड क्वालिटी के बारे में थोड़ी देर में ही बात करेंगे। अप टू फाइव आवर का प्लेबैक टाइम तुम्हें देखने को मिल जाएगा। अगर चार्जिंग टाइम के बारे में बात किया जाए थ्री आवर चाहिए होगा फुल चार्ज होने में। सही बता रहा हूँ दोस्तों, इस स्पीकर का build quality and look and feel काफी ऑसम बनाया। यहाँ पर जो आरजीबी दी गई है ना यार, काफी यूनिक टाइप का है। जब म्यूजिक बजता है बेस के साथ साथ ये एनिमेशन भी काफी अच्छी तरह से करता है। तो यार अभी म्यूजिक क्वालिटी के बारे में बात करते हैं, उससे पहले एक दो फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखो यार इन्होंने तो ज्यादा फीचर्स मेंशन नहीं किया, बट अच्छी तरह से मेंशन जरूर करना चाहिए था। फिर भी एक दो चीजें मुझे बहुत अच्छा लगा। सबसे पहले तो कनेक्टिविटी काफी सारा मिल जाता है विथ एफएम के साथ। तो यार जिसको एफएम वाला स्पीकर चाहिए डेफिनेटली इसको कंसीडर कर सकते हो। बट रुको, और भी चीजें हैं मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये स्पीकर टीडब्ल्यूएस सपोर्ट करता है, दो ड्राइवर देखने को मिलेगा 43 mm का। अगर दोस्तों प्लेबैक टाइम के बारे में बात किया जाए up to six to seven hour का प्लेबैक मिल जाएगा टू आवर चार्ज पे, तो काफी अच्छा बैकअप मिल जाएगा मेरे हिसाब से। अगर दोस्तों साउंड क्वालिटी के बारे में बात किया जाए, यस गाइस बहुत ही अच्छा साउंड क्वालिटी मिल जाएगा विथ लाउड के साथ। डीप बेस वगैरह भी काफी जबरदस्त निकलता है एंड वोकल्स क्लियरिटी भी काफी अच्छा है। एंड एक चीज मैं बताना चाहूंगा, इस साउंड बार में ज्यादा बेस तो नहीं मिलेगा बट सारे चीज बैलेंस डिलीवर करता है। ऑल्सो गाइस यहाँ पर दो बेस रेडिएटर दी गई है, तो बेस कमियां यहाँ पर फील नहीं होगा, काफी अच्छा बेस भी दी गई है। मिड्स जो वोकल क्लियरिटी है काफी अच्छी तरह से डिलीवर करता है। अगर एक मीडियम साइज का रूम या फिर टीवी वगैरह के साथ यूज करना चाहते हो डेफिनेटली इस साउंड बार को कंसीडर कर सकते हो। एक मीडियम साइज की रूम के लिए काफी जबरदस्त है। And finally move to the third sound bar which is from Mivi, model number है फोर क्यू ट्वेंटी सिक्स। तो ये sound bar twenty six के साथ आती है। तो यार इसका sound quality कैसा है बताऊंगा, उससे पहले थोड़ा बहुत इसका फीचर्स भी देख लो। एज you can see यहाँ पर बहुत सारा फीचर्स देखने को मिल जाएगा। पहले ही बता देता हूँ टाइम वेस्ट ना करके, जैसे कि आप लोगों को पता है 20 वाट आउटपुट मिल जाएगा, 6 आवर का प्लेबैक टाइम दी गई है यहाँ पर, Bluetooth, micro SD, aux, USB compatible है कनेक्टिविटी के लिए, और ब्लूटूथ वर्जन 5.1 दी गई है। बैटरी कैपेसिटी 2500 मिल जाएगा, एफएम भी मिल जाता है भाई, टाइप सी इंटरफेस देखने को मिलता है चार्जिंग के लिए, दो ड्राइवर दी गई है 52 mm का, and finally proudly made in India. तो Soundbar हमारे को कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। सामने की तरफ यहाँ पर देख सकते हो फैब्रिक का मैश दी गई है और ब्रांडिंग भी दी गई है यहाँ पर, और पीछे का बॉडी जो है ब्लैक मैट फिनिश में देखने को मिल जाएगा। काफी सारा कनेक्टिविटी भी दी गई है और मैश का बिल्ड क्वालिटी है ना काफी जबरदस्त है। एंड ऊपर की तरफ देखे यहाँ पर चार बटन देखने को मिलेगा। देखो यार अगर sound quality के बारे में बात करूं, पहले मैं एक चीज बताना चाहूंगा भाई, गलती से भी इस Soundbar को बाय मत करना, क्योंकि ऐसा बाह्य sound quality किसी Soundbar में या फिर स्पीकर में नहीं सुना। देखो यार इस Soundbar में लाउड बहुत मिल जाता है, बट फुल साउंड देने के बाद फुल्ली डिस्टॉर्शन करने लगता है, चाहे बेस की बात करें या फिर क्लियरिटी तो पूरा ही खत्म हो जाता है। देखो यार ये स्पीकर मेरे पास काफी दिन पहले आया, तो इस स्पीकर को मैं काफी बार टेस्ट कर चुका हूं और डिफरेंट डिफरेंट म्यूजिक पे मैंने टेस्ट किया। अगर आप 60 या फिर 70% वॉल्यूम पे म्यूजिक सुनोगे तो यार काफी हद तक आप सुन सकते हो, बट 70 के ऊपर अगर दे दिया ना गलती से भी, तो यार पूरा डिस्टॉर्शन करने लगता है। तो यार इस Soundbar को तो मैं रिकमेंड नहीं कर रहा, मेरा पैसा तो पूरा बर्बाद हो गया, बट अगर सब्सक्राइब कर दोगे मजा आ जाएगा। अभी दोस्तों नेक्स्ट Soundbar के बारे में बात करते हैं, और ये Soundbar जितना भी Soundbar के बारे में बताया उस लिस्ट में मेरा फेवरेट Soundbar है। तो यार कौन सा है आप लोगों को पता ही चल गया होगा, ब्लू पंक्ट की तरफ से आती है, मॉडल नंबर है S B pro soundbar. तो भैया Soundbar का लुक्स कुछ इस तरह से हमारे को देखने को मिलता है। भाई यार कितना लंबा सा है देख सकते हो, और जैसे कि बोला था हनीकॉम्ब शेप में है, इस साइड से ही देखने को मिलेगा, और भाई ये काफी भारी भी है। चलो यार इसका फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले स्पीकर ग्रिल देखने को मिलेगा, और भाई ये काफी सॉलिड बनाया, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सा फील आता है। ब्रांडिंग यहाँ पर देखने को मिलेगा। ऊपर की तरफ देखिए यहाँ पर मैट फिनिश में पूरा बॉडी देखने को मिलता है, पांच बटन दी गई है। अगर भैया पीछे की तरफ देखे कनेक्टिविटी देखने को मिलेगा। सबसे पहले पावर ऑन अप बटन, चलो ऑन कर चुका हूं। और भाई नीचे की साइड में जो है ना आज भी जब एनिमेशन करता है भाई, टेबल के ऊपर जब रखोगे ना मजा आ जाएगा। अगर दोस्तों इस Soundbar का sound quality के बारे में बात किया जाए, बहुत ही अच्छा साउंड बोल सकते हो, क्योंकि इस स्पीकर में जो लाउड दिया है ना काफी जबरदस्त है। मेरे हिसाब से भाई इनफ साउंड दिया है, एक Soundbar में जितना होना चाहिए भाई बहुत है। मिड्स जो वोकल्स है बहुत ही जबरदस्त क्लियरिटी के साथ डिलीवर करता है। इवन दोस्तों अगर बेस के बारे में बात किया जाए, खतरनाक बेस मिल जाएगा, ज्यादा बेस तो नहीं है बट जितना दिया है भाई ट्रस्ट मी बहुत ही जबरदस्त बेस मिल जाएगा। ये समझ लो दोस्तों, जब इस Soundbar से म्यूजिक सुनोगे आपको लगेगा एक प्रीमियम Soundbar से म्यूजिक सुन रहे हो। अगर भैया आपको एक जबरदस्त क्वालिटी का Soundbar चाहिए भाई इसको डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो। मुझे ये Soundbar बहुत ही पसंद आया, जितना लाउड देते हैं ना भाई इनफ लाउड है। इवन दोस्तों फुल साउंड देने के बाद भी डिस्टॉर्शन चीज इस स्पीकर से नहीं मिलेगा। अगर चाहिए जरूर ऑर्डर कर सकते हो, सबसे लोएस्ट बाय लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार चेकआउट जरूर कर सकते हो। अभी भैया इस वीडियो का लास्ट साउंड बार के बारे में बताता हूँ, जो कि मैं काफी दिन से यूज कर रहा हूँ। ये समझ लो तीन चार महीने तो हो ही चुका है, इतना दिन से ही इस साउंड बार को यूज कर रहा हूँ। चलो इसका साउंड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं, उससे पहले इसका इंटरफेस भी दिखा देता हूँ। तो स्पीकर हमारे को कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा, काफी लंबा सा तो है ही। सामने जो स्पीकर की ग्रिल दी है ना, काफी अच्छा बिल्ड क्वालिटी है। अगर पीछे की बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें, यहाँ पर ब्लैक मैट फिनिश पे देखने को मिल जाएगा। इसका भी बिल्ड क्वालिटी काफी सॉलिड है। ऊपर के साइड में पांच बटन देखने को मिलेगा, चलो ऑन करके देखते हैं तभी मजा आएगा। पर देख सकते हो आरजीबी लाइट दी गई है, बहुत ही जबरदस्त एनिमेशन वगैरह चेंज कर सकते हो इस मोड बटन से। आरजीबी एंड दोनों साइड में जो ग्रीन लाइट दी है ना, काफी जबरदस्त तो लगता है। सीरियसली दोस्तों build quality and look and feel काफी इंप्रेसिव बनाया। साउंड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे उससे पहले एक दो फीचर्स भी जान लो क्या क्या चीजें दिया है। एज you know दोस्तों ये साउंड बार 25 वाट के साथ आती है, तो ड्यूल पैसिव रेडिएटर देखने को मिल जाएगा। बेस एनहांस के लिए ब्लूटूथ वर्जन 5.3 दी गई है, तो यार कनेक्टिविटी का कोई इशू नहीं आएगा। साथ में भाई एचडी माइक भी दी है, तो हैंड फ्री कॉलिंग भी कर सकते हो, आराम से बातें शातें चलते रहेगा। चलो साउंड क्वालिटी के बारे में बात करता हूँ। यस गाइस, साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही लाउड मिल जाएगा। म्यूजिक के साथ साथ बेस भी काफी अच्छी तरह से फील होगा। हाई पावर वाली बेस नहीं है बट डिसेंट क्वालिटी का बेस मिल जाएगा, जितना है मेरे हिसाब से इनफ मिल जाएगा। जिसको भाई हाई पावर वाली बेस चाहिए ना, तो भाई फर्स्ट नंबर पे जो स्पीकर के बारे में बताया उसको डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो। इस साउंड बार में डिसेंट क्वालिटी का बेस मिल जाएगा, वोकल्स ट्रेवलिंग काफी अच्छे से डिलीवर करता है। डेफिनेटली भाई इस प्राइस पॉइंट पे बहुत ही अच्छा साउंड बार है। फोर्टीन डबल नाइन में काफी अच्छा डील है, डेफिनेटली कंसिडरेबल प्रोडक्ट है। बट अगर इन दोनों में से कंपैरिजन किया जाए ब्लू पंक्ट और गोवो की, तो मैं हाईली सजेस्ट करूंगा भाई ब्लू पंक्ट ही लो। वहां पे भाई काफी जबरदस्त बेस तो मिलता ही है, साथ में म्यूजिक क्वालिटी भी काफी अच्छा है। ये भी कंसिडर कर सकते हो, बहुत ही अच्छा डिजाइनिंग के साथ साथ मिलता है, बिल्ड क्वालिटी अच्छा है, साउंड क्वालिटी भी अच्छा है। एंड अप टू एट आवर का प्लेबैक टाइम तुम्हें देखने को मिल जाएगा। Charging time three to four hour का चाहिए होगा। प्लेबैक टाइम भी अच्छा है, नो डाउट बहुत ही अच्छा मिल जाएगा। बट ये फुल्ली डिपेंड करते हैं आप कितना परसेंट वॉल्यूम पे सुन रहे हो। तो भाई इस वीडियो में फाइव साउंड बार के बारे में बताया जो भाई फ्लिपकार्ट और अमेजन में काफी जबरदस्त रेटिंग के साथ मिल जाता है। इवन बहुत सारा लोगों ने रिव्यू भी दी है, तो जिसमें हाई रेटिंग है, बहुत सारा लोगों ने रेटिंग दिया है, तो उसी स्पीकर को पिक किया ताकि आप लोगों को पता चले इन सारे स्पीकर का क्वालिटी कैसा है। भाई इस वीडियो में जो भी रिव्यू दिया एकदम ट्रू रिव्यू दिया। भाई अगर आपको एक बेस्ट क्वालिटी का स्पीकर चाहिए जो भी है साउंड बार हो, इस वीडियो में जितना भी साउंड बार के बारे में आप लोगों को सजेस्ट किया, भाई अगर एक भी साउंड बार ले लोगे आपको डिसअपॉइंट बिल्कुल भी नहीं करेगा। और जिस साउंड बार सजेस्ट नहीं किया उसको बाय बिल्कुल भी मत करना, अगर बाय गलती से भी कर लिया भाई बहुत ही पछताओगे। I hope दोस्तों इस वीडियो से आप लोगों को कुछ ना कुछ वैल्यू डेफिनेटली मिली होंगे। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगा एक लाइक तो जरूर करके जाना, भाई सब्सक्राइब जरूर करके रखना अगर मेरा मेहनत को सपोर्ट करना चाहते हो।